गलत चीज बनाया है टेलीफोन। उधर से आदमी सोचता कुछ है, बोलता कुछ है, करता कुछ है।
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम है। वाकई टेलीफोन की ईजाद ने अच्छे अच्छों के चेहरों को बेनकाब किया है। मोबाइल से पहले मुजरिमों को पकड़ना बड़ा चैलेंज हुआ करता था, लेकिन जदीद दौर में मोबाइल ने झूठ को बड़ी आसानी से बेनकाब करने में बड़ा किरदार निभाया है। कॉल रिकॉर्डिंग के ज़रिए दो अफरादों के दरमियान की गुफ्तगू की दलील भी अब वाज़ेह होती जा रही है। पहले लोग कुछ कहकर मुकर भी जाते थे, लेकिन अब मोबाइल के वीडियो, तस्वीरें, कॉल रिकॉर्डिंग बतौर दलील बहुत आसानी से बरामद होती है। कहते हैं कि मुजरिम कितना ही शातिर क्यों ना हो, पीछे सुराग छोड़ ही जाता है। अक्सर फिल्मों ड्रामों में इस तरह के डायलॉग हमने सुने हैं। कल तफहीमुद्दीन सैयद बुखारी की लाश अपने ही अपार्टमेंट के नीचे पानी में पाई गई। लाश पिछले तीन दिनों से पड़ी हुई थी। भले ही मोबाइल को लेकर माशरे की काफ़ी शिकायतें होंगी, लेकिन एक तरह का जासूस अगर कहा जाए तो मोबाइल को कह सकते हैं तो गलत ना होगा। इस दौर में मुजरिमों तक पहुंचने के लिए पहले सबूत के तौर पर मोबाइल ही को चेक किया जाता है और मोबाइल ही को देखा जाता है। इस जदीद टेक्नोलॉजी के दौर में कई बड़े जुर्मों का पर्दाफाश करने का काम इस छोटे से मोबाइल ने अंजाम दिया है। लिहाजा आज मराठी कॉलोनी के उस अपार्टमेंट के नीचे पानी निकाला गया तो जिस जगह पर लाश पाई गई थी उससे कुछ ही दूरी पर मोबाइल पाया गया। अब ये मोबाइल मौत के राज फाश करेगा क्या, ऐसी चर्चा शहर में देखी जा रही है। आखिर तफहीमुद्दीन बेसमेंट में क्यों गया? क्या वो फोन पर बात करते चला गया? क्या वहां उसके साथ कुछ हादसा पेश आया? क्या मोबाइल पर आखिरी बार उसने किससे बात की थी? यकीनी तौर पर तो नहीं, लेकिन कहा यह भी जा रहा था कि मोबाइल का आखिरी लोकेशन हुबली दिखा रहा था। अगर इस बात को मान लिया जाए या सही समझा जाए तो बेसमेंट में फ़ोन फिर कैसे आया? मोबाइल पहुंचा या किसी के ज़रिए से पहुंचाया गया? मोबाइल तफहीम के हाथ में ही था तो फिर इसकी किससे बात हो रही थी? पूरे दिन में सबसे ज़्यादा किससे फ़ोन पर बात हो रही थी या किसके फ़ोन आ रहे थे? क्या किसी ने फ़ोन के ज़रिए धमकी दी थी? कई सवालात हैं पर जवाब अब मोबाइल ही दे पाएगा। तफहीम के मोबाइल के हासिल होते ही एक कदम और इसकी हकीकत की तरफ कहा जा सकता है। ITTEHAD NEWS ने इससे पहले भी, यानी कि कल जो हमने आपके सामने तफसीलात पेश किए थे, एक हमारी वो कोशिश थी, उसका अगला कदम के तौर पर आप मोबाइल को देख सकते हैं। अब जब मोबाइल हासिल हुआ है तो इसकी भी इत्तला आप तक पहुंचाना हमने ज़रूरी समझा। हादसा या कत्ल, इस तरह की कश्मकश अब भी देखी जा रही है, लेकिन जल्द पर्दे उठने वाले हैं। कहानी अख्ताम तक पहुंच रही है। जल्दी इस कहानी से तमाम नकाब भी हटने वाले हैं। कुछ ही दिनों में पोस्टमार्टम की रिपोर्ट भी सामने आने वाली है। कुल मिलाकर अगर कहा जाए तो मोबाइल के हासिल होने से मौत की वजह यकीनी सामने आने वाली है। आखिर में यही कहना चाहेंगे कि क्या मोबाइल मौत का राज उगलेगा? ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज़।